जय जिनेंद्र, कैसे हैं आप सब? aarju ik khwaish में आप सभी का स्वागत है। संतान की प्राप्ति से लेकर संतान की रक्षा तक के लिए अनेकों व्रत किए जाते हैं, लेकिन इनमें एक प्रमुख व्रत है दुबड़ी साते का व्रत। यह व्रत भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी के दिन ही किया जाता है। इस दिन संतान की रक्षा के लिए महिलाएं व्रत रखकर पूजन करती हैं और दुबड़ी साते की कथा सुनती हैं। वैसे तो ये त्यौहार मुख्य रूप से राजस्थान का है। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी को राजस्थान में बहुत धूमधाम से इस त्यौहार को मनाया जाता है, व्रत किया जाता है और संतान की रक्षा के लिए मंगल कामनाएं की जाती हैं। इस बार 2021 में संतान की रक्षा के लिए 13 सितंबर को दुबड़ी साते का व्रत किया जा रहा है। तो चलिए जान लेते हैं क्या विधि है और किस तरह से ये व्रत किया जाता है, खासकर राजस्थान में किस तरह से किया जाता है। सारी जानकारी आपको वीडियो में आगे मिलने वाली है। तो वीडियो अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इसी तरह की और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस यहाँ पर अपलोड होती रहती हैं, तो ज़रूर उन्हें भी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए वीडियो आज का शुरू करते हैं। वैसे तो ये व्रत हर स्थान पर भारतवर्ष में हर जगह पर मनाया जाने लगा है। भगवान गौरी शंकर की पूजा आराधना करके इस व्रत को किया जा रहा है, लेकिन विशेष रूप से ये व्रत राजस्थान से ही परंपरा शुरू हुई है और परंपरागत तरीके से ही इस व्रत को किया जाता है। तो क्या पूरी जानकारी है, चलिए जान लेते हैं। इस व्रत के लिए एक लकड़ी के पट्टे पर दुबड़ी की मूर्ति, सर्पों की मूर्ति, एक मटका और एक औरत का चित्र मिट्टी से बना लिया जाता है। उनको चावल, जल, दूध, रोली, आटा, घी और चीनी मिलाकर लोइयां बनाकर उसमें पूजा जाता है। फिर दक्षिणा चढ़ाई जाती है और भीगा हुआ बाजरा चढ़ाया जाता है। मोठ बाजरे का बायना निकालकर राजस्थान में सासू जी के पैर छूकर उन्हें दिया जाता है। घर परिवार की बहुएं अपनी सासू माँ के पैर छूकर उन्हें ये बायना देती हैं। फिर दुबड़ी साते की कहानी सुनी जाती है। इस दिन ठंडी रसोई खाई जाती है। यदि इस साल किसी लड़की का विवाह हुआ हो तो वह उजमन कर सकती है, उसे उजमन करना चाहिए। उजमन में मोठ बाजरे की तेरह पूड़ी एक थाली में लेकर तथा रुपया और साड़ी रखकर हाथ फेर कर अपनी सासू माँ को प्रणाम करके उन्हें दिया जाता है। तो इस तरह से व्रत रखा जाता है। आगे सुनिए दुबड़ी साते व्रत कथा।
एक साहूकार के सात बेटे थे, परंतु वह जिस भी बेटे का विवाह करता वही मर जाता। इस प्रकार उसके छह बेटे मर गए थे। अंत में सातवें बेटे का भी विवाह तय हो गया। सभी नाते रिश्तेदारों को आमंत्रित किया गया। विवाह में शामिल होने के लिए लड़के की बुआ भी आ रही थी। रास्ते में उसे एक बुढ़िया मिली। बुआ ने बुढ़िया के चरण स्पर्श किए तो उसने पूछा कि बेटी कहाँ जा रही हो? बुआ के बताए जाने पर बुढ़िया ने कहा कि लड़का तो मर जाएगा, वह जैसे ही बारात के लिए घर से निकलेगा घर का दरवाज़ा गिर जाएगा। यदि उससे बचेगा तो भी जिस पेड़ के नीचे बारात रुकेगी वह पेड़ गिर जाएगा। वहां से बचने पर जब वह ससुराल में प्रवेश करेगा तो वहां का भी दरवाज़ा गिर जाएगा। उससे भी यदि बच गया तो सातवीं भांवर पड़ते समय नाग आकर डस लेगा। इतनी बात कहकर बुढ़िया चुप हो गई। बुआ बोली, हे माता, मेरा ये एक ही भतीजा बचा है। जब आपने इतने अनिष्टों की बात बताई है तो कृपया करके रक्षा का उपाय भी बता दीजिए। बुढ़िया जो स्वयं दुबड़ी माता थी बोली, बेटी उपाय तो है पर है बहुत कठिन। बुआ ने कहा, माता कितना भी कठिन उपाय हो भतीजे की रक्षा के लिए मैं करूंगी। बुढ़िया बोली, बेटी जब लड़का विवाह करने जाने लगे तो उसे दरवाजे से ना निकालकर दीवार फोड़ कर निकलवाना। उसके बाद रास्ते में किसी पेड़ के नीचे बारात को रुकने मत देना। इसी प्रकार ससुराल में भी लड़के को दीवार फोड़ कर ही घर में प्रवेश करवाना और भावरों के समय कटोरे में दूध भरकर रख देना। जब नाग आकर दूध पीने लगे तो उसे तांत के फांस में फंसा लेना। जब नागिन आकर अपने नाग को मांगे तो तुम उससे अपने छहों भतीजों को मांग लेना। इस तरह तुम्हारा यह भतीजा जो जीवित है वह तो बचेगा ही बचेगा, पहले मरे हुए भतीजे भी जीवित हो जाएंगे। परंतु इस बात को किसी से कहना मत, बताना मत, अन्यथा सुनने और कहने वाले दोनों मर जाएंगे और भतीजे की भी मृत्यु हो जाएगी। बुढ़िया बनी दुबड़ी माता ने जैसे कहा था, मायके आकर बुआ ने वैसे ही किया। सभी घटनाएं दुबड़ी माता ने जैसे बताई थी वैसे ही घटी, परंतु रक्षा का उपाय बता देने के कारण भतीजे की रक्षा हो गई और पहले मर चुके छहों भतीजे भी जीवित हो गए।
दुबड़ी माता की कृपा से सब कुछ आनंदमय हो गया। बारात लौटने पर बुआ ने सप्तमी को दुबड़ी माता की पूजा करवाई। इस तरह दुबड़ी माता की जय जयकार करते हुए सभी ने दुबड़ी माता को प्रणाम किया। उनसे अपने ही नहीं सभी की संतानों की रक्षा हेतु प्रार्थना की। इसी तरह व्रत के बाद दुबड़ी माता से अपने बच्चों की प्रार्थना करें, उनकी सुरक्षा की, उनकी लंबी आयु की, और जिनको संतान नहीं है वे भी इस व्रत को करें और संतान प्राप्ति की इच्छा अपनी प्रार्थना दुबड़ी माता से करें। हे दुबड़ी मैया, जैसे तुमने कथा अनुसार बुआ के सातों भतीजे उन्हें वापस दे दिए, वैसे ही सबको संतान सुख देना। दुबड़ी माता सभी की संतानों को, सभी के बच्चों को हमेशा लंबी आयु दें, सभी अपने अपने जीवन में उच्च कोटि स्थान प्राप्त करें। यही इच्छा के साथ आज की वीडियो को विराम देते हैं। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की और भी वीडियोस आपको मिलती रहें। तब तक के लिए अपने अपनों का भी ध्यान रखिए। जय जिनेंद्र।